दुबे हमारे साथ तैयार हैं। आने वाले हैं नतीजे HDFC बैंक के। ज़्यादातर इनके नतीजे सैटरडे को ही आते हैं, आईसीआईसीआई और एचडीएफसी दोनों, है ना?
ICICI, HDFC, Avenue Supermart भी मतलब अगर अलग सेगमेंट से अगर आप देखते जाए तो ये कुछ लोग सैटरडे को ही काम करते हैं।
एवेन्यू सुपरमार्ट, हाँ करेक्ट, आराम से, मतलब ताकि सोमवार को सब लोग सोच समझकर अच्छे से विश्लेषण करके आ जाए नतीजों का।
राइट।
लेकिन चलिए पहले अनुमान तो जान ले कि कैसे रिजल्ट्स रहेंगे HDFC बैंक के।
हम्म हम्म।
वरुण बताइए।
तो अनिल जी, अनुमान तो अच्छे नतीजों का है, उसमें कोई दिक्कत की बात है नहीं। कंपनी ने खासकर अपना जो अपडेट दिया था उसमें कहा था कि जो एडवांसेस है उसमें करीब साढ़े इक्कीस परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी हुई थी, डिपॉजिट्स में करीब करीब उन्नीस दशमलव तीन परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी और कासा रेशियो जो है हल्का सा बढ़ा था, लेकिन बढ़ा था, ये अच्छी बात है, forty one point, forty five point five से बढ़ के फोर्टी सिक्स के आसपास आया था। और इन्हीं बेसिस पे अगर हम अनुमान लगाने जाए तो नंबर्स अच्छे रहने वाले हैं। एनआईएस करीब साढ़े पंद्रह सोलह परसेंट बढ़ेंगे, उन्नीस हज़ार सात सौ करोड़ पे आएंगे, मुनाफा नौ हज़ार छह सौ तीस करोड़ के आसपास आने का अनुमान है। रिटेल और साथ ही साथ जो commercial सेगमेंट है वहां पे प्रदर्शन अच्छा रहने वाला है। तिमाही दर तिमाही नेट इंटरेस्ट मार्जिन में भी सुधार का अनुमान लगाया जा रहा है। ग्रॉस एनपीएस और नेट एनपीएस फ्लैट रहेंगे। प्रोविजनिंग जो है वो हल्की बढ़ सकती है। ट्रेजरी से होने वाले गेन्स जो है उसमें हल्की फुल्की गिरावट का अनुमान है। एक चीज में जो पढ़ रहा था, काफी सारे जो मैंने you know consensus निकाले थे उसमें प्रॉफिट को फिगर को लेके थोड़े बहुत लोग डिवाइडेड है। कुछ ये कह रहे हैं कि शायद प्रॉफिट थोड़ा कम आ सकता है और 9000 करोड़ के नीचे आ सकता है, कुछ उसके ऊपर का अनुमान लगा रहे थे। हालांकि इक्का दुक्का ही ब्रोकरेज हाउसेस थे जो कि 9000 के नीचे का अनुमान लगा रहे थे, लेकिन ये फिगर जो है वो देखने लायक होगा। अगर ये 9000 के 9000 करोड़ के नीचे आता है तो शायद ये नेगेटिव सरप्राइज होगा, बट अगर आप कंसेंसस देखेंगे तो करीब 9600 करोड़ के आसपास का अनुमान निकल के आता है।
हम्म, ये है आपके लिए HDFC बैंक के नतीजे, <coughs> माफ कीजिएगा, नतीजों का अनुमान। रिजल्ट सीजन प्राइवेट बैंक्स का शुरू HDFC बैंक से ही होगा।
फेडरल बैंक आज, हाँ आज है ना फेडरल।
फेडरल है ना आज, आज फेडरल आ जाएगा, हाँ आज फेडरल आ जाएगा, लेकिन बड़े रिजल्ट्स में HDFC बैंक होगा। अमरीश सर कैसे देख रहे हैं इस बार रिजल्ट सीजन बैंक्स वैसे आउट परफॉर्म करते हुए दिखे हैं, नतीजे भी अच्छे आएंगे?
नतीजे तो क्लियरली अच्छे आएंगे क्योंकि जो निम्स है ये तो क्लियरली बढ़ने वाले हैं, net interest margins. At the same time जो एनपीए के इश्यूज हम लोग देख रहे थे लास्ट इतने सालों में, NPAs clearly will be on the way down, तो काफी पॉजिटिव है बैंक्स के लिए एंड स्पेशली जो प्राइवेट सेक्टर बैंक्स है वहां पे मुझे काफी एक्शन दिखाई दे रहा है।
तो ये है आपके लिए राय HDFC बैंक पर आती हुई दिख रही है।